हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, ज़बरदस्त होंगे। एक बहुत ही बड़ी और अच्छी recruitment आई हुई है दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से, जिसको कि आप लोग शॉर्ट में DDA recruitment भी बोलते हैं। एडवर्टीजमेंट नंबर तीन दो हज़ार बाईस है और फॉर्म ऑनगोइंग है। आप इस फॉर्म को अभी भर सकते हैं। ग्यारह जून दो हज़ार बाईस से शुरू हो गया है दिन के दस बजे से, और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट दी गई है वो दस जुलाई दो हज़ार बाईस शाम के छः बजे तक दी गई है। और एग्जामिनेशन होने का जो डेट है वो संभावित तिथि, जो कि मान के चलिए कि हो जाएगा एक सितंबर 2022 से 30 सितंबर 2022 को दिया गया है। इससे पहले recruitment आपकी 2016 में आई हुई थी, उसके बाद 2018 में एग्ज़ाम हुआ था और अभी 2022 में फिर से दोबारा recruitment आई हुई है। यानी कि आप समझ लीजिए कि छः साल का गैप है। तो अब मान के चलिए कि एग्ज़ाम हो ही जाएगा, क्योंकि इतना लेट के बाद recruitment आया है और अभी तो दबाव भी पड़ा हुआ है गवर्नमेंट के ऊपर। उसके बाद यहाँ पे D D A dot G O V dot in इसकी official website है, लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ से आप PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं, official website पर विजिट करके, और इस फॉर्म को भर भी सकते हैं। अब बात करते हैं, यहाँ पे बहुत सारा पोस्ट दिया गया, असिस्टेंट डायरेक्टर लैंडस्केप दिया गया है, junior engineer civil electrical mechanical के साथ साथ आपका ट्रांसलेटर का भी पोस्ट आया हुआ है और प्लानिंग असिस्टेंट का भी पोस्ट आया हुआ है। तो हम लोग बात करेंगे junior engineer civil electrical mechanical की। तो सबसे पहले बात करते हैं जूनियर इंजीनियर सिविल की, जो कि लेवल सिक्स के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी, जो कि हो जाता है बयालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से आपको फिफ्टी के प्लस मिलेगा पहले ही महीने में। जी हाँ, इन हैंड काट कूट के इतना सैलरी आपको मिलने वाला है, थोड़ा ज़्यादा ही मिलेगा सेंट्रल के हिसाब से। अब यहाँ पे बात करते हैं अठारह से सत्ताईस साल तक का एज दिया गया है। इस बीच यदि आप हैं जनरल में तो आप भर सकते हैं। अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पे छूट दिया गया है। और यदि आप सिर्फ डिप्लोमा किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, यानी कि डिप्लोमा कंपलसरी है। डिप्लोमा प्लस डिग्री किए हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन यदि आप सिर्फ और सिर्फ डिग्री किए हुए हैं, बीटेक किए हुए हैं, तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। और टोटल जो सीट आई हुई है वो दो सौ बीस सीट है आपका, बिरानवे सीट जो बानवे सीट है वो जनरल कैटेगरी की है, और बाईस सीट है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, और बत्तीस है आपका एससी शेड्यूल कास्ट के लिए, और सोलह सीट जो है वो दिया गया है एसटी कैटेगरी के लिए, अंठावन जी हाँ अट्ठावन सीट दी गई है वो ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए दिया गया है। और यहाँ पे चार सीट आपका पीएच कैटेगरी के लिए और चार सीट पीएच कैटेगरी के लिए, और पीएच में भी डिपार्टमेंट बांट दिया गया, हियरिंग हैंडीकैप के लिए चार है और चार आपका यहाँ पे ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप के लिए है। उसी तरह से आपका मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल जो कि कंबाइंड है पोस्ट, उसमें भी आपको सेम सैलरी सेम एज का क्राइटेरिया दिया गया, सिर्फ डिप्लोमा ही होना चाहिए या फिर डिप्लोमा प्लस डिग्री होना चाहिए, लेकिन डिग्री वाले अलाउ अप्लाई नहीं कर सकते। पैंतीस recruitment आया हुआ है टोटल, सोलह सीट आया हुआ है अनरिजर्व के लिए, जनरल के लिए, तीन सीट आपका यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए आया है, पाँच एससी के लिए और दो एसटी के लिए, नौ ओबीसी के लिए और एक आपका पीएच के लिए आया हुआ है। और अलग अलग सीट के बारे में तो यहाँ पे जानकारी दे दी गई है, लेकिन हम लोग तो वही बात करेंगे। अब बात करते हैं कि यहाँ पे ऐसे कैंडिडेट जो कि सिर्फ बीटेक है उसके बारे में यहाँ पे क्लियरली इसने लिख दिया है कि वो अप्लाई नहीं कर सकते। खा वो सब पे अभी प्रोटेस्ट भी चल रहा है कि डिग्री वाले को भी अलाउ करिए, तो वो बाद में देखेंगे कि क्या होता है। लेकिन अभी आप मान के चलिए कि यदि आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो आप इस फॉर्म को आराम से भरिए और तैयारी करिए, क्योंकि बहुत ही अच्छी रिक्रूटमेंट आई हुई है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सिटीजन ऑफ इंडिया जी हाँ होना चाहिए, इंडियन सिटीजन यदि आप हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद अलग अलग कैटेगरी की जितने यहाँ पे छूट है वो उसके बारे में तो जानकारी दे दी गई है। उसके बाद अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे इन्होंने लिख दिया है कि फॉर्म भरने का जो फी है वो हज़ार रुपये रखा गया है। जी हाँ, अब यदि कोई ऐसे कैंडिडेट जो कि एस सी, एस टी और वीमेन कैंडिडेट हैं तो उनको फ़ी नहीं लग रहा है। और एग्जामिनेशन का सेंटर है दिल्ली एनसीआर। जी हाँ, दिल्ली एनसीआर रीजन में ही आपका एग्जामिनेशन होगा। और सिलेक्शन प्रोसीजर की बात की जाए तो यहाँ पे सिविल और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल में सिंगल स्टेज ऑनलाइन एग्जाम है और ये एग्ज़ाम आपका 120 क्वेश्चंस रहेंगे, 120 मार्क्स मिलेंगे, एक क्वेश्चन के एक मार्क्स आपको सही करने पे मिलेंगे और पॉइंट थ्री थ्री आपको डिडक्ट कर लिए जाएंगे यदि आप क्वेश्चन को गलत कर देते हैं तो। अब बात करते हैं कि यहाँ पे 120 का है वो दो सेक्शन में बटा हुआ है। जी हाँ, 80 प्लस 40, 80 आपका टेक का हो गया और 40 आपका नॉन टेक का हो गया। नॉन टेक भी आपका टेक्निकल रिलेटेड ही रहता है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लीजिए कि 10 मार्क्स का आपका एप्टीट्यूड रहेगा। जी हाँ, 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स जो बोलिए इक्वल है, और 10 का आपका रीजनिंग रहेगा, ठीक है। उसके बाद 10 क्वेश्चंस आपके इंग्लिश से रहेंगे, जी हाँ, और 10 क्वेश्चंस आपका जनरल अवेयरनेस से रहेंगे। अब मान लीजिए कि 80 प्लस 40, जी हाँ, 120 जो कि दिया गया है, 40 नॉन टेक के रहेंगे, लेकिन वो नॉन टेक भी आपका एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस। तो मान के चलिए कि ये सारा इंजीनियरिंग कैंडिडेट के अच्छे ही होते हैं। अब यहाँ पे जिसमें इंटरव्यू है वहाँ पे देख लीजिए 85% आपका सीबीटी का यहाँ पे वेटेज दिया गया है और 15% आपका इंटरव्यू को वेटेज दिया गया है और पॉइंट थ्री थ्री आपका काट लिया गया है। यदि एक मार्क्स का रहता है, दो मार्क्स का रहता है तो पॉइंट सिक्स सिक्स काट लिया जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पे मेरिट की, तो आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो कि दिया गया है, सीट खाली भी रह जाए लेकिन यदि आप इतना नहीं लाते हैं तो आपको जॉब नहीं मिलेगा, आपका मेरिट नहीं बनेगा। अनरिजर्व के लिए 40, एससी के लिए 30, एसटी के लिए 30 और ओबीसी के लिए 35, ईडब्ल्यूएस के लिए 35 जो कि दिया गया है यहाँ पे। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद इन्होंने बहुत सारा जानकारी दिया गया है। फ़ोटो के बारे में भी इन्होंने लिख दिया है कि फ़ोटो यदि आप अपलोड करते हैं तो फ़ोटो में आपका डेट मेंशन्ड ज़रूर होना चाहिए और 3 महीने से ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे हज़ार रुपये तो फ़ी के बारे में बता ही दिया है इन्होंने। नीचे आएंगे तो वो डिटेल में प्रोसेस बताता हो, बताया हुआ है कि इसके बाद ये करेंगे, ऑनलाइन में वहाँ जाएंगे तो आप यदि इस फॉर्म को खोलेंगे ऑनलाइन वेबसाइट पे विजिट करके तो आपको वहाँ पे पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे वैसा जानकारी जानने का आपको ज़रूरत नहीं है। और असिस्टेंट डायरेक्टर और उसके बाद यहाँ पे सिविल मैकेनिकल के लिए जूनियर इंजीनियर की जो पोस्ट है उसका syllabus डिटेल्ड में दिया गया है नीचे। आप इस फॉर्म को देख सकते हैं। भरते समय ही इस PDF को डाउनलोड करिएगा तो आपको डिटेल्ड में यहाँ पे syllabus की जानकारी मिल जाएगी। अब syllabus की जानकारी होने के साथ साथ नीचे जो यदि आप SC, ST, OBC, PH किसी भी कैटेगरी के हैं तो यहाँ पे आपको फॉर्म के साथ साथ उसका फॉर्मेट दे दिया गया है। इस फॉर्मेट में आपका रहेगा सर्टिफिकेट सेंट्रल का बना हुआ, तो आप इस फॉर्म में अपना कैटेगरी डाल के भर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इतने दिनों के बाद, जी इतने दिनों नहीं इतने सालों के बाद इतनी अच्छी recruitment आई हुई है। पहले 2016 में recruitment आई थी, लास्ट recruitment 2018 में आपका एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद 2022 में दोबारा से recruitment आई हुई है और अच्छी खासी सीट्स पे आई हुई है। और 6 साल के गैप के बाद, जी हाँ 6 साल के गैप के बाद आपका recruitment आया हुआ है। तो आप इसको ऐसे ही जाने नहीं दे सकते, क्योंकि आपका कंपटीशन वैसे कैंडिडेट से है जो कि रिच प्लस इंटेलिजेंट है और जिनके पास रिसोर्सेस भर भर के अवेलेबल है। तो एग्ज़ाम में ऐसा नहीं देखा जाएगा कि आपके पास रिसोर्सेस कम है, आपके पास प्रॉपर गाइडेंस की कमी है तो आपका कम मार्क्स में भी सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं, वहाँ जितना जो एग्ज़ाम में स्कोर कर देंगे उन्हीं का सिलेक्शन होगा। तो ये बात तो भली भांति आप लोगों को पता है। तो बात हो गई कि अब आपको एक प्रॉपर गाइडेंस चाहिए। प्रॉपर गाइडेंस के रूप में आपको कोई यदि तैयारी करा देता है तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। तो जैसे कि आप सबको पता है, पहले से मुझे बताने की तो उसमें ज़रूरत नहीं है, Engineers Academy बोल के एक इंस्टीट्यूट है जो कि सिंगल डिजिट रैंक में बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट दे रही है। पिछले 10 सालों से 16 सिटीज़ में सक्सेसफुली रन कर रही है ऑफलाइन में, और उन्हीं का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है Nimbus Learning. ये है फ्यूचर की तैयारी। आप Engineers Academy और Nimbus Learning को अलग मत समझिए, ये दोनों का दोनों एक ही है, ठीक है। उसके बाद ये ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड कराती है। तो इन्होंने अभी 3 कोर्सेस लॉन्च किया हुआ है। तो सबसे जो पहला कोर्सेस है वो DDA JE 2022 capsule course है। जी हाँ, कैप्सूल कोर्स है। इसमें कि सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे। जी हाँ, ऐसे वाले रिकॉर्डेड फॉर्म में नहीं जो कि किसी अन्य कोचिंग में दे दिए जाते हैं आपको कि सिर्फ रिकॉर्डेड दे दिए और उसके बाद आपका डाउट क्लियर हुआ नहीं हुआ कोई मतलब नहीं। जी हाँ, यहाँ पे देख लीजिए आपको डाउट ग्रुप्स बनाया जाएगा और वीडियो देखते ही, और यहाँ पे डाउट क्लैरिफिकेशन होगा। आपका डाउट क्लैरिफिकेशन होने के लिए वो ग्रुप बनाया ही जाएगा, उसमें फैकल्टी आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। जी हाँ, देख लीजिए Recorded Lectures, उसके बाद आपका डाउट क्लैरिफिकेशन का डाउट ग्रुप्स, इतना दोनों आपको मिलेगा। और ये आपका सिर्फ 1999 में, जी हाँ देख लीजिए, सिर्फ और सिर्फ 1999 में आपको ये कोर्स अवेल करने का मौका मिलेगा। आप इस कोर्स को अवेल करिए, आपका प्रिपरेशन में बूस्ट मिलेगा। उसके बाद अब बात करते हैं कि दूसरा जो कोर्स है, यदि आपको और भी डिटेल्ड में पूरी अच्छी तरीके से तैयारी करनी है, एक एक डाउट में आपको पूरा क्लियरेंस चाहिए। जी हाँ, यदि आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं किया हुआ है, यदि आप अच्छे से तैयारी नहीं कर पाए, अभी भी आपको प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, प्रॉपर डिटेल्ड में तैयारी चाहिए, तो आप इस कोर्स को ले सकते हैं। जी हाँ, ये कोर्स आपका चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे है और ये DDA, जी हाँ, दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी JE 2022 prime course है। जी हाँ, प्राइम कोर्स नाम इसलिए दिया गया है, मैं आपको बता देता हूँ। All subjects recorded video lecture, जी हाँ, वीडियो लेक्चर्स तो सारे के सारे सब्जेक्ट्स के आपको यहाँ पे मिलेंगे ही। उसके बाद पाँच हज़ार क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराया जाएगा, इसमें आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी रहेंगे, जी हाँ, पी वाई क्यू। उसके बाद कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन भी रहेंगे जिसपे कि सारा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी रहेंगे जो कि एग्ज़ाम में आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वो सारा का सारा क्वेश्चंस का आपका प्रैक्टिस कराया जाएगा। जी हाँ, पाँचों हज़ार क्वेश्चन का, और वो डिटेल्ड में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ पूरी अच्छी तरीके से और कम समय में आप उस एग्ज़ाम में इस सवाल को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, वैसा वैसा भी ट्रिक आपको बताया जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है, आपको इसमें वीडियो लेक्चर, उसके बाद पाँच हज़ार क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कराया जाएगा और डाउट क्लियरेंस के लिए डाउट ग्रुप तो इसमें तो रहेगा ही। इसमें लाइव आप टीचर पढ़ा रहे होंगे, लाइव यहाँ पे देख लीजिए LIVE Practice Batch, जी हाँ, उधर टीचर पढ़ा रहे हैं, सवाल बना रहे हैं और लाइव ही आप पूछ सकते हैं ऑनलाइन में और लाइव आपका यहाँ पे डाउट क्लियर हो जाएगा। उसके बाद पाँच हज़ार क्वेश्चन जो कराया जाएगा प्रैक्टिस, उसके लिए आपको PDF भी अवेलेबल कराया जाएगा। जी हाँ, प्रैक्टिस सेट का PDF भी। अब इतना सारा आपको मिल रहा है, यानी कि complete courses, tech plus non tech. जी हाँ, एक सौ बीस मार्क्स के एक सौ बीस क्वेश्चन जो कि कंप्लीट एग्जामिनेशन प्रोसेस के हिसाब से रहेगा, पूरा का पूरा syllabus के अकॉर्डिंग वो आपको तैयारी कराया जाएगा इसमें। और इसका जो दाम रखा गया है वो चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे, जी हाँ, पाँच हज़ार से भी कम है। लिमिटेड पीरियड के लिए आप इसको अवेल करें, आपका प्रिपरेशन में बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। आप मान के चलिए, आप, आप सोचेंगे कि ये पाँच हज़ार थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, नहीं, आपने डिप्लोमा किया हुआ है, डिप्लोमा में आपका जितना खर्च आया हुआ है उस समय आप सोचिए सिर्फ जिरॉक्स कराने का, इससे ज़्यादा पे कर देते होंगे और वो जिरॉक्स आपके पास रखा का रखा ही होगा रूम में, आप उसको पढ़ाई नहीं कर पाए होंगे उतना, थोड़ा सा ऊपर ऊपर देख के ख़त्म। लेकिन यहाँ पे आप देख लीजिए बहुत सारी कोचिंग से बहुत सारी फ़ी होंगी, उसके बाद किसी ने एक लाख डेढ़ लाख दे करके फ़ी पे करके पढ़ाई किया हुआ है। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार में सारे के सारे सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, पाँच हज़ार क्वेश्चन का प्रैक्टिस होगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आने वाले हैं, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन जो कि सारे के सारे आपके कंसेप्ट क्लियर कर देंगे, और ऐसे भी क्वेश्चंस जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं इंपॉर्टेंट, जो कि रिपीट होने की संभावना है, वो भी आपको यहाँ पे कवर कराया जाएगा। और वो सारा का सारा लाइव उसके बाद आपको PDF भी अवेलेबल कराया जाएगा। ये तो हो गई ऐसे कैंडिडेट जिनको कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसके बाद ऐसे एक भी कैंडिडेट जिनको कि लगता है कि हम सारा चीज़ पढ़ लिए हैं, हम पढ़ के बैठ चुके हैं, हमको ये सब का ज़रूरत नहीं, तो उनके लिए भी एक कोर्स लॉन्च हुआ है, वो है टेस्ट सीरीज। जी हाँ, DDA test series, Delhi development authority JE 2022 test series, 10 full length test series of DDA JE pattern. एकदम जेई का जो पैटर्न है 120 क्वेश्चन का, 80 टेक, बीस, ये 80 टेक और 40 नॉन टेक, उस पर बेस्ड आपका 10 फुल लेंथ टेस्ट डिसाइड किया जाएगा। और उसके बाद PDF जो कि 5000 क्वेश्चंस का रहेगा प्रैक्टिस सेट, वो भी आपको अवेलेबल कराया जाएगा। अब आप सोचिएगा कि टेस्ट सीरीज तो और भी बहुत जगह मिलते हैं जहाँ पे कम दाम में भी मिल जाएंगे और दूसरा टेस्ट सीरीज ले लेंगे, लेकिन नहीं, आपको बात समझना होगा। कुछ ऐसे कोचिंग्स जिनमें कि पर्टिकुलर एग्ज़ाम का भर भर के रिजल्ट्स होता है, सारे कैंडिडेट यहाँ पे अपीयर करते हैं, ब्रांड वैल्यू बना हुआ, तो वो Engineers Academy है, उन्हीं का Nimbus लर्निंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। तो ये यदि टेस्ट सीरीज अप्लाई करवा रहे हैं, लड़के लोगों से टेस्ट सीरीज अवेल करवा रहे हैं और टेस्ट सीरीज ये प्रोवाइड कर रहे हैं, तो यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के, इतने सारे सेंटर्स हैं ऑफलाइन ऑनलाइन इनका, तो सारे के सारे कैंडिडेट तो यहाँ पे इनरोल करेंगे। तो यहाँ पे एक्चुअल जो कैंडिडेट हैं जो कि प्रिपरेशन कर रहे हैं इंडिया लेवल पे, जितने भी कैंडिडेट भरेंगे वो सारे के सारे कैंडिडेट से आपका यहाँ पे कंपटीशन होगा। तो यहाँ पे आपका जैसा रैंक आएगा तो आप मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम में भी वैसा ही परफॉर्मेंस होने वाला है। और यदि आप यहाँ पे अच्छा स्कोर कर लेते हैं, रैंकिंग अच्छा ले आएंगे, तो यहाँ पे आप समझ लीजिए कि वो DDA JE का एग्ज़ाम आपका सिलेक्शन होना तय है। तो सबसे पहले तो आपको मैं फिर से दोबारा बता देता हूँ कि निम्बस लर्निंग जो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ये Engineers Academy का ही ये है फ्यूचर की तैयारी। इसमें 3 कोर्स लॉन्च हुआ है 1999 का, कि जिसमें Recorded Lectures मिलेंगे और डाउट ग्रुप बनेंगे डाउट क्लियरेंस के लिए। और उसके बाद जो दूसरा है जो कि 199, जो कि जितना कि आप इसमें रिचार्ज करा लेते हैं, ये फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है 10। उसके बाद PDF 5000 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट का मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो प्राइम कोर्स है, जिनका कि प्राइम नाम दिया गया है, Recorded Lectures तो रहेंगे ही सारे सब्जेक्ट्स के, 5000 expected plus concept base plus expected questions का प्रैक्टिस कराया जाएगा सारे के सारे क्वेश्चंस का, और स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए उनका PDF भी आपको मिलेगा। इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं 4999 में। जी हाँ। उसके बाद अब बात कर लेते हैं कि ये सारा का सारा आपको कोर्स कहाँ पे मिलेगा। तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं जो कि मैंने नोटिफिकेशन में बताया था। उसके बाद जितना भी लिंक रहेगा वो ऐप का लिंक रहेगा, वो ऐप का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वहाँ से जाके आप ऐप में रजिस्टर करिए, ऐप डाउनलोड करके प्ले स्टोर पे ऐप है, और वहाँ पे जाके डाउनलोड करने के बाद जितने भी कोर्सेज हैं इनका सारा का सारा कोर्स को अवेल करने का तरीका वहाँ पे दिया गया है, कैसे कैसे आप उस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। और प्ले स्टोर में सारा का सारा चीज़ अवेलेबल है।
अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इनका जो यूट्यूब चैनल है जो कि Nimbus लर्निंग है, यहाँ पे जाके आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे बहुत सारे फ्री के कोर्सेज अवेलेबल हैं, उनको जाके आप देख सकते हैं। इन्हीं का जो है Engineers Academy, उनके बारे में भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, दोनों एक ही का है। यहाँ पे देख लीजिए अच्छा खासा रिजल्ट हुआ है, सारा का सारे रिजल्ट के बारे में ये लोग लगा करके रखे हुए हैं और आप इस कोर्स को अवेल कर लीजिए। लिंक आपको ऐप का मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और ऐप डाउनलोड करने के बाद सारे के सारे कोर्सेज़ वहाँ पे अवेलेबल हैं, उस कोर्सेज़ को आप अवेल कर लीजिए और आप अपने सिलेक्शन को श्योर कर लीजिए, प्रिपरेशन को बूस्ट दीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।